Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita. गाइस आज की इस वीडियो में हम Standard Deviation को सॉल्व करेंगे और वो भी discrete series में। सो गाइस अगर आपने पहले वाली वीडियो इंडिविजुअल सीरीज की नहीं देखी तो इसको थोड़ा समझना मुश्किल होगा, तो इसलिए सबसे पहले बेसिक कंसेप्ट को क्लियर करना इंडिविजुअल सीरीज की वीडियो को देखकर, उसके बाद discrete series पर आते हैं। गाइस आपकी बुक में तीन से चार मेथड गिवन होंगे, assume mean method, step deviation, actual mean method, direct method. मैं कहती हूँ ज़्यादा मेथड नहीं करने क्योंकि उतने ज़्यादा आपको फॉर्मूलेज भी याद रखने पड़ेंगे, इसलिए आप सिर्फ दो मेथड पर फोकस करो, अगर ये ये नहीं तो ये, ठीक है। और ये कब नहीं यूज करना वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो गाइस सबसे पहले सॉल्व करते हैं, दो मेथड से ही अपना ये चैप्टर कंप्लीट करना आसानी रहेगी क्योंकि क्वेश्चन में कभी भी ये बहुत कम होता है कि बोला जाए, अदरवाइज सिर्फ ये बोलते हैं Standard Deviation फाइंड आउट करो, तो ये आपकी चॉइस होती है कि आप किस मेथड से सॉल्व करना चाहते हो। तो चार मेथड याद करके थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, इसलिए मैं कहूँगी सिर्फ दो फॉर्मूले याद करो और उससे उसे सॉल्व करना, करेक्ट सॉल्व करना सीखो। तो सबसे पहले discrete series देखते हैं गाइस, एक आसान सी सीरीज है, एक्स के साथ फ्रीक्वेंसी गिवन है उसकी। अब हम सबसे पहले एक्चुअल मीन मेथड को सॉल्व करते हैं। एक्चुअल मीन मेथड क्या होता है, जिसमें हमें मीन को एक्चुअली फाइंड आउट करना होता है, राइट। तो मीन हमें पता है discrete series में कैसे निकालते हैं। मीन का फॉर्मूला क्या होता है guys, summation F X divided by summation F. तो समेशन एफ कितना आ रहा है, ये हो गया five, five, ten, fifteen, sixteen, seventeen. तो समेशन एफ तो हमारा सेवनटीन निकल गया। अब एफ एक्स निकाल लेते हैं एक बार। फोर वन ज़ा फोर, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, इसका आप टोटल करते हैं कितना आ रहा है। देखो आ, अगर हम इसको देखें ट्वेंटी एट प्लस ट्वेल्व आपका बनेगा फोर्टी, ये भी आपका बना फोर्टी, थर्टी सिक्स प्लस फोर बना फोर्टी प्लस फिफ्टी, ठीक है। ये आ गया गाइस आपका वन सेवेंटी। तो आपको कैलकुलेशन थोड़ी जल्दी और करेक्ट करनी है, ठीक है। तो अब मीन निकाल सकते हैं हम लोग, वन सेवेंटी डिवाइडेड बाय सेवनटीन कितना आ गया टेन। तो मीन हमारा आ गया टेन। अब फर्स्ट स्टेप हमें क्या निकालना है, एक्स स्क्वायर, ठीक है, एक्स स्क्वायर का समेशन। तो सबसे पहले हमें फर्स्ट स्टेप एक्स निकालना है, स्मॉल एक्स, जिसका फॉर्मूला होता है एक्स माइनस मीन। फिर सेकेंड स्टेप में इसको स्क्वायर करना है, और क्योंकि ये discrete series है तो एक्स स्क्वायर के पहले एफ जरूर लग जाएगा, ठीक है। तो discrete series में इस चीज को याद रखना है, और अगर इंडिविजुअल होती तो एफ नहीं लगाते, सिर्फ एक्स स्क्वायर रहता, ठीक है। और थर्ड स्टेप में हमें एफ को मल्टीप्लाई करना है एक्स स्क्वायर से, तो यानी कि तीन स्टेप अभी आपको करने हैं। तो सबसे पहला स्टेप पकड़ते हैं हम लोग एक्स निकालना।
जो होता है एक्स माइनस मीन। तो x में से यानी कि फोर में से मीन था हमारा टेन, गया माइनस सिक्स माइनस फोर, इसको मैं हटा देती हूँ वरना ये कंफ्यूज करेगा, minus four minus two zero two four six. अब हमें इसका स्क्वायर करना है, कर लेते हैं thirty six fourteen four zero four sixteen thirty six. अब हमें एफ एक्स स्क्वायर करना है, यानी कि एफ को मल्टीप्लाई करना है, तो one multiply thirty six thirty six, sixteen multiply two thirty two, four three ज़ा ट्वेल्व ज़ीरो, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व थर्टी टू देन थर्टी सिक्स। अब इसका समेशन ले लेंगे कितना आ रहा है, ठीक है। अब हमारे ये तीनों स्टेप हो चुके हैं, तो अब समेशन करते हैं एक बार, इसका कितना आ रहा है three three six seven, eighty तो इधर का आ गया, थ्री एट्टी इधर का आ गया, तो यानी कि इसका टोटल आ रहा है गाइस वन सिक्सटी। थोड़ी मेरी कैलकुलेशन ऐसे है, मतलब थोड़ी जल्दी करने की आदत है, तो वन सिक्सटी आपको यहाँ पुट करना है। Standard deviation का साइन आपको पता ही है, आधा ना बनाएंगे। एन बोले तो समेशन एफ आपका कितना आ रखा है सेवनटीन। अब अगर आप इसे कट करोगे गाइस तो ये जाएगा सेवनटीन टेन ज़ा वन सेवेंटी होता है, तो सेवनटीन जो है नाइन ज़ा कितना होता है वन फिफ्टी थ्री, तो ये नाइन पर जाएगा, nine point one fifty three में वन सिक्सटी में से वन फिफ्टी थ्री गए तो बचा सेवन सेवन जीरो, तो नाइन पॉइंट फोर समथिंग इसका आंसर आएगा। लेकिन ये अंडर रूट में है तो पहले हमें अंडर रूट सॉल्व करना है, तो नाइन पॉइंट फोर का अंडर रूट सॉल्व करेंगे तो ये जाएगा सबसे पहले थ्री पर, थ्री थ्री ज़ा नाइन, ठीक है। अंडर रूट गाइस अगेन अगर आपको थोड़ी सी भी दिक्कत है आप कमेंट में शेयर करिए, मैं अंडर रूट पर वीडियो बनाऊंगी, लेकिन शेयर करना पड़ेगा कमेंट अपने, तभी मैं इस पर वीडियो बनाऊंगी, अदरवाइज मुझे ऐसा लगेगा आपको आता है। आप देखो फोर इधर कुछ नहीं था तो लेट सपोज जीरो था तो जीरो तर गया, थ्री, थ्री प्लस थ्री आ गया सिक्स। अब यहाँ पर हमें कुछ ऐसा नंबर ढूंढना है जो फोर्टी से जा सके, तो अगर मैं वन भी रखूंगी तो भी वो फोर्टी सिक्सटी वन वन जा सिक्सटी वन होता है, ये नहीं जा सकता, तो मेरा जीरो लगाऊंगी ताकि इसके साथ एक एक्स्ट्रा जीरो आ सके। अब ये जरूर जा सकेगा, तो सिक्सटी फोर फोर जा करके देखते हैं, सिक्सटी फोर सिक्स जा नहीं सिक्सटी सिक्स सिक्स जा, या फाइव पर लेते हैं पहले, चलो ठीक है, एक एक करके टर्म आगे बढ़ाते हैं। Okay, three twenty five sixty six six जा कितना आएगा, तो ये सिक्स पर जाएगा थ्री नाइन्टी सिक्स, तो हमारा आंसर अप्रॉक्स थ्री पॉइंट जीरो सिक्स आएगा। अप्रॉक्स जरूर लगा देना गाइस, क्योंकि करेक्ट हम पॉइंट सारे नहीं लेके चलते, तो three point zero six something answer आएगा।
तो ये मेथड गाइस आपको यूज करना है। अब इस मेथड पे कब आना है, अगर आपका मीन पॉइंट में आ जाए, जैसे कि यहाँ पर हमारा मीन आया था टेन, अगर आपका मीन आ जाता टेन पॉइंट सेवन, सो आपको इस मेथड को नहीं करना, तब आपको डायरेक्ट इस मेथड पर कूदना है। इसमें बहुत आसान है करना, आपको मीन निकाल लिया आपने, आपका मीन पॉइंट में आया, आपको ये नहीं करना, आपको ये भी नहीं करना, आपको सिंपल अपने एक्स को स्क्वायर करना है और एफ को एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर देना, यानी कि आपको इसका स्क्वायर करोगे, उसको एफ से मल्टीप्लाई करोगे, पुट करोगे, उसमें से माइनस करोगे मीन का होल स्क्वायर और उसे सॉल्व कर देना है, ठीक है। तो लाइक आपको मैं अभी पूरी वीडियो बहुत लेंदी हो जाएगी, अगर आप चाहोगे तो मैं नेक्स्ट वीडियो में इस पार्ट को समझाऊंगी, लेकिन फॉर्मूला बहुत आसान है। ये आ जाएगा हमारा, ये हमें यहाँ पुट करना होगा, जो भी टोटलिंग आएगी, नंबर ऑफ आइटम हमारे सेवनटीन है और मीन जो भी होगा उसका स्क्वायर, देन अगेन इसी तरीके से उसे सॉल्व किया जाएगा, जो कि बहुत आसान है। बस एक बार कंसेप्ट समझने की ज़रूरत होती है। तो जब भी आपका आंसर पॉइंट में आता है, गो ऑन दिस मेथड, ठीक है। लेकिन अगर पॉइंट में नहीं आता तो आप ये और ये चॉइस है आपकी, जो आपको आसान लगता है आप सॉल्व कर सकते हो। तो गाइज आई होप आपको वीडियो समझ आई होगी। अगर समझ आई है तो लाइक करे बिना मत जाइए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.